दोस्तों ये वीडियो साउथ अफरीका का है, जिसमें वहाँ के फॉरेस्ट आफिसर गैंडो के सींगों को खुद ही काट रहे हैं, क्योंकि साउथ अफरीका की फॉरेस्ट एजेंसी के अनुसार, वो सभी गैंडो के सींगों को काट देगी तो उनका शिकार बंद हो जाएग लेकिन हमें पता है कि जानवरों के सींग उनकी सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी होते हैं जिससे वो दुसरे जानवरों से अपने आपको बचा सके तो फिर साउथ अफरीका की फॉरेस्ट एजनसी इन गैंडो के सींग क्यों काट रही है पर असल में गैंडे के सींग में ऐसा कुछ भी नहीं है और सींग किवल केरेडीन से बने होते हैं लेकिन ब्लैक मार्केट में गैंडे के सींग की कीमत ज्यादा होने के कारण इनका शिकार होता रहा है इसी रीजन से South Africa की Forest Agency इन गैंडों के सींगों को काट रही है और सींग के लिए गैंडों को मरना ना पड़े। ऐसी ही informative वीडियो के लिए आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।